ललित मोदी हजारों करोड़ लेकर के विदेश भाग जाए, नीरव मोदी इसी तरह हजारों करोड़ लेकर के विदेश भाग जाए और राहुल गांधी ये पूछे कि मोदी नाम के लोग चोर क्यों होते हैं, तो फिर उनकी सांसदी जा सकती है। लेकिन आपको आश्चर्य होगा कि अगर कोई ये पूछे कि हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कितने पढ़े लिखे हैं और ज़रा उनकी डिग्री दिखाइए, तो आप पे पच्चीस हज़ार रुपये फ़ाइन हो सकता है। और साथ ही साथ आपको यह पूछने का अधिकार भी नहीं बचता है कि आप प्रधानमंत्री की डिग्री के बारे में पूछें। जी हाँ, आज गुजरात हाई कोर्ट का जो फैसला आया है, इस फैसले में जस्टिस वीरेन वैष्णव ने जो कहा है वो काफ़ी दिलचस्प है। उन्होंने जो आदेश दिया है वो आदेश ये है कि गुजरात यूनिवर्सिटी, उन्होंने ये आदेश दिया है कि गुजरात यूनिवर्सिटी को पीएम मोदी की डिग्री यानी कि बीए और एमए की डिग्री दिखाने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने 2016 के एक मामले में फैसला सुनाया है कि नरेंद्र मोदी बीए हैं, एमए हैं या क्या है, उनकी डिग्री मांगने की कोई ज़रूरत नहीं कर सकता है। दरअसल हुआ यह था कि अरविंद केजरीवाल ने आरटीआई से यह सूचना मांगी थी कि आप हमें बताएं कि हमारे देश के प्रधानमंत्री की बीए की डिग्री दिखाएं और एमए की डिग्री दिखाएं। इसके बाद चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर ने यह आदेश दिया था पीएमओ को और दिल्ली यूनिवर्सिटी को, गुजरात यूनिवर्सिटी को कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री को सार्वजनिक कर दिया जाए। उसके बाद गुजरात यूनिवर्सिटी जो है गुजरात हाई कोर्ट चली गई और उसी मामले में गुजरात हाई कोर्ट के जस्टिस, एक सदस्यीय बेंच के जस्टिस वीरेन वैष्णव ने इस मामले में कहा है कि सी जो चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर है उनके आदेश पे रोक लगा दिया है। और दूसरा जो महत्वपूर्ण फैसला है वो ये है कि अरविंद केजरीवाल पे पच्चीस हज़ार रुपये का फाइन लगा दिया है। यानी कि आप सूचना के अधिकार के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री की मांग नहीं कर सकते हैं और अगर आप करते हैं तो फिर आप जुर्माने के भागीदार होंगे। इस देश में अदालत का जो फैसला है, लोकतंत्र है, लेकिन अदालत इंडिपेंडेंट है, स्वायत्त है और अदालत जो फैसला करता है उस पर प्रश्न नहीं उठाया जा सकता है। लेकिन आपको इतना तो अधिकार है कि आप अदालत के फैसले से असहमत होने की बात कह सकते हैं। आखिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री के बारे में लोगों की दिलचस्पी इतनी क्यों है? दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद ही कई बार इंटरव्यू में ये कहा है कि अगर आप ये सोचते हैं कि मैंने कोई पढ़ाई लिखाई की है तो आप ये जान लीजिए कि मेरी कोई औपचारिक शिक्षा नहीं हुई है। लेकिन शपथ पत्र में नरेंद्र मोदी ने कई जगह बीए और एमए का जिक्र किया है। तो इसी में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बातों में जो कंट्राडिक्शन है, इस कंट्राडिक्शन से लोगों की ये उत्सुकता बढ़ी कि आखिर हमारे देश के प्रधानमंत्री कितने पढ़े लिखे हैं। और यही वजह है कि अरविंद केजरीवाल की पार्टी ने देश के अनेक हिस्सों में, खासतौर पे दिल्ली में, ये एक होर्डिंग और बैनर लगा दिया है जिसमें ये कहा है कि प्रधानमंत्री को पढ़ा लिखा होना चाहिए। नरेंद्र इस पूरे फैसले के बाद अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि यह कैसी स्थिति है कि हम अपने प्रधानमंत्री की डिग्री पे सवाल भी नहीं उठा सकते।
अरविंद केजरीवाल ने यहाँ तक कहा है कि प्रधानमंत्री का कम पढ़ा लिखा होना या अशिक्षित होना बहुत ही खतरनाक है। जस्टिस वीरेन वैष्णव का जो ये आदेश है, इस आदेश का ग्राउंड क्या है, इसके बारे में जो कानून के जानकार हैं वही अच्छे से इस पर अपनी राय रख सकते हैं। लेकिन एक भोले भाले इंसान की तरह आप और हम ये सवाल ज़रूर कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री के बारे में अगर आप कोई सूचना एकत्र करना चाहते हैं सूचना अधिकार के तहत, तो फिर आपको डर के रहना होगा और आप प्रधानमंत्री की डिग्री के बारे में या किसी भी मामले में हो सके तो अब आप सवाल नहीं कर सकते। अब सवाल यह है कि जस्टिस वीरेन वैष्णव के इस फैसले के बाद, इस आदेश के बाद जुडिशरी के प्रति लोगों के मन में जो सम्मान था, क्या वो सम्मान उतना ही बना रहेगा, या फिर लोग यह सोचेंगे कि अदालत का यह फैसला कुछ ऐसा फैसला है, ऐसा आदेश है जिससे उन वह अदालत पे उनका भरोसा टूटा है। राहुल गांधी से लेकर के तमाम विपक्ष के लोग ये अक्सर आरोप लगाते रहते हैं कि मोदी सरकार ने लोकतांत्रिक संस्थाओं को गुलाम बना लिया है, अपने बस में कर लिया है, उसे निकम्मा कर दिया है और अपने इशारों पे नचाती है। लोकतांत्रिक संस्थाओं के अलावा कई बार ये आरोप लगाया लगाया जाता है कि जुडिशियरी भी नरेंद्र मोदी से डरा हुआ है। तो क्या गुजरात हाई कोर्ट का जो ये फैसला है उस पर आपकी क्या राय हो सकती है? अगर आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।